तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Pivot Table होता क्या है, Pivot Chart होता क्या है और Pivot Chart का यूज हम लोग कैसे कैसे करते हैं। तो आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Pivot Table, जैसे कि हम लोग इंसर्ट टैब पे आते हैं तो इंसर्ट टैब पे आने के बाद हमको यहाँ पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन दिखता है, पहला Pivot Table और दूसरा Pivot Chart. तो पहले हम Table की बात करते हैं, फिर हम बात करेंगे कि Pivot Chart क्या होता है। तो Pivot Table का क्या मतलब होता है? Table का मतलब हुआ खड़ा वाला, जैसे कि इसमें केवल लिखित चीज आएगा, ठीक है। और Pivot Chart का मतलब क्या हुआ कि इसमें ग्राफ, जैसे ये जो आपको ग्राफ इस दिख रहा है ना, ये कुछ ऐसा ग्राफ बन के वो Pivot Chart आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले Pivot Table और चार्ट समझा आपने, हम पहले ही आपको समझा देते कि Pivot Table और चार्ट का जरूरी क्यों पड़ता है। तो ये इसका ज़रूरी क्यों है, जैसे देखिए, अगर मान लीजिए सपोज करिए कि ये एक डाटा है जिसमें बच्चा का मार्कशीट लिखा हुआ है एंड उसका मोबाइल नंबर ये सारा चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये मोबाइल नंबर किसी भी बच्चा का या स्टूडेंट का पर्सनल डाटा है, उसका एज जो है पर्सनल डाटा है, तो आप ये पब्लिकली किसी को नहीं ना दे सकते हैं। और सपोज करिए कि अगर उसका मदर के नेम है या कोई ऐसा चीज़ है जो पब्लिक आप नहीं, वो उसका पर्सनल आपको रखना है। तो अगर मान लीजिए ये आपका डाटा में आपसे कोई आदमी पूछा कि आप हमको 20 को स्टूडेंट जो पास हुआ है इस बार उसका नाम और कितना टोटल नंबर आया है सो हमको लिख के मतलब हमको वो उसका प्रिंट करके दीजिए। तो आपके पास तो अब अगर आप प्रिंट करिएगा तो आपके पास तो ये पूरा चीज़ है जिसमें उसका फादर्स का नेम भी है, मदर्स नेम भी है, एज भी है, मोबाइल नंबर सब प्रिंट हो जाएगा। तब यहाँ पे जरूरी पड़ा किसका, Pivot Table और Pivot Chart का। यही नहीं और भी बहुत इसका लिमिटेशन है, अभी हम लोग तुरंत देखेंगे आगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो जब हम लोग Pivot Chart का या यूज करेंगे या Pivot Table का यूज करेंगे तो हम लोग यहाँ से आकलन कर सकते हैं पूरा इस डाटा को मूल्यांकन, जिस हिसाब से मूल्यांकन लेना चाहेंगे उस हिसाब से मूल्यांकन ले सकते हैं। जैसे कि इस डाटा में कितना परसेंट लड़की है जो पास की है, कितना परसेंट लड़का है जो पास किया है, इसमें इस डाटा से नहीं ना क्लियर हो रहा है क्योंकि हम पूछेंगे बताइए कि इसमें कितना परसेंट लड़का पास हुआ, तो आप तो बता नहीं सकते हैं। कितना परसेंट लड़की पास हुआ तो आप तो बता नहीं सकते हैं। लेकिन Pivot Table और Pivot Chart का यूज करके हम लोग दोनों चीज़ बता सकते हैं कि कितना परसेंट बच्चा पास हुआ, चाहे मान लीजिए हमको केवल नेम और उसके उसके टोटल नंबर देना है या जो उसका एज है या मदर्स नेम है, जो डाटा हम शेयर करना चाहें वही डाटा शेयर कर सकते हैं। हमारा ये मेन डाटा हुआ, ये मेन डाटा हम नहीं शेयर कर सकते हैं। जैसे सपोज करिए कि आपका दुकान है तो इसमें आपका खरीद रेट लिखा हुआ है और आपको इस यहाँ पे बेचने का रेट लिखा हुआ है। तो मान लीजिए अगर कोई दुकानदार को आप दिखाना चाहेंगे तो खरीद रेट भी दिखा देंगे और बेचने वाला भी रेट दिखा देंगे, नहीं, उसको केवल दिखाएंगे सामान का नाम और बेचने वाला रेट, तो ये वाला को क्या करना होगा, आपको हाइड करना होगा। तो ये कैसे होता है, क्या होता है, चलिए हम अब, अब देखते हैं Pivot Table में, फिर उसके बाद हम लोग Pivot Chart करके देखेंगे। तो ये दोनों चीज को एक्टिव करने से पहले क्या है कि हम लोग Pivot Table पे क्लिक करना है। Pivot Table पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा टॉपअप खुलेगा जिसमें क्या लिखा हुआ है, क्रिएट Pivot Table. तो अब यहाँ पे पहले इसको बेसिक समझ लेते हैं। सबसे पहले इसमें क्या बोल रहा है, Table रेंज, मतलब आप कहाँ से कहाँ तक का Table को रेंज को करना है। तो नॉर्मल हम लोग यहाँ से ये पूरा टोटल को करना है, तो इसको हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए अब एक गलती आप यहाँ पे क्या करते हैं, ये देखिए ये ब्लैंक वाला सिलेक्ट हो रहा है ना, जैसे ही ब्लैंक वाला सिलेक्ट होगा तो ये आपको काम नहीं करेगा। तो इसके लिए क्या है कि आपको फिर से अच्छा से सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से हम लोग को ऐसे सिलेक्ट कर लेना है एंड सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है कि आपको ऐसे छोड़ देना है। ये देखिए जैसे ही हम लोग सिलेक्ट करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे ऑलरेडी दे देगा। एंड अब इसके बाद आपसे पूछ क्या रहा है कि choose where we want to pivot table report be placed, मतलब क्या पूछ रहा है, जो ये Pivot Table का आप लिस्ट चाहते हैं कौन सा पेज पे, एग्जिस्टिंग वर्कबुक, मतलब एग्जिस्टिंग वर्कबुक मतलब आप जिस पे काम कर रहे हो वो, एंड न्यू वर्कबुक का मतलब क्या हुआ कि न्यू वर्कशीट का मतलब हो गया कि, कि आपको नया पेज में बना के देगा। तो हम इसको कह देते हैं कि नया पेज पे हमको दो एंड इसके बाद हम कर देते हैं ओके। जैसे ही ओके करेंगे तो हम लोग एक नया सीट में आ जाएंगे और उस सीट पे हम लोग को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम लोग को कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है और सामने हम लोग का यहाँ पे खुलेगा। तो कॉलम वन में हम लोग यहाँ देखते हैं हम लोग का मेन डाटा यहाँ है। तो कॉलम वन में क्या है, स्टूडेंट नेम। तो कॉलम नेम हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए जितना भी स्टूडेंट है उसका नाम शो हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग को देखते हैं, देख रहे हैं कि कॉलम टू कॉलम थ्री में उसका मदर नेम है एंड फोर्थ में भी उसका एज है, मोबाइल नंबर है। तो ये सब चीज़ हमको नहीं शो कराना, हम केवल शो करते हैं क्या, कॉलम सिक्स और कॉलम सेवन एंड कॉलम नाइन। तो यहाँ पे आप देखिए नॉर्मल हम लोग आ जाते हैं इस सीट पे एंड इसके बाद क्या करते हैं कि कॉलम वन एंड कॉलम नाइन जिसमें उनका के जितना नंबर है, जैसे पैंतालीस नंबर है फिजिक्स में एंड उसके बाद केमिस्ट्री में, कुछ इस तरह से उसका टोटल नंबर आ रहा है। या हम लोग ये भी नहीं करेंगे तो ये देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि स्टूडेंट का नाम आ रहा है, उसका टोटल नंबर आ रहा है, ठीक है, उसका कोई भी पर्सनल डिटेल्स नहीं आ रहा है। अगर आप यहाँ से प्रिंट करिएगा तो उसका कोई भी पर्सनल डिटेल्स शेयर नहीं होगा किसी के साथ, केवल उसका जो भी टोटल नंबर है वही आएगा। तो ये है। एंड अगर आपको जो भी शो कराना है, जैसे सपोज करिएगा आपको मदर्स फादर्स का भी नेम दे देना है, जैसे कि अमरजीत कुमार है, उसका पापा का क्या नाम है, ये उसका पापा का नाम क्या है, तो ये भी आप शो कराना चाहे तो आप शो करा सकते हैं। Pivot Table का यूज करते हैं। आप जो इतना भी चीज़ दिखाना चाहे, जैसे आप फ़ोन नंबर भी देना चाह रहे हैं, फ़ोन नंबर भी आप शो कराना चाहते हैं तो आप फ़ोन नंबर भी शो करा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन आप जो डाटा शेयर करना चाहते हैं वही डाटा को आप शेयर कर सकते हैं। किसके जरिए, Pivot Table के जरिए।